ये दिखी फ्रेंड्स हमारी ओर्यो बटर बिस्किट पॉप्स लग रही ही न देखने में आकर शक तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं ओर्यो बटर बिस्किट पॉप्स इसे बनाना बहुत ही इजी है और मैं बहुत ही इजी तरीकी से आपको इसे बनाना बताऊंगी तो चलिए इसे बनाना शुरू करते हैं बनाने करी मैंने यूज किया है आइसिंग सुगर दो बड़ी चमच ओर्यो बिस्किट एक छोटा पैकेट बटर बाइट बिस्किट पचास क्राम कंडेंस्ट मिल्क अमूल बटर ये मैंने लिया है चना फुला फुला हुआ चना है इसके छिलके हटा दिये हैं गरी और ये स्टेक और चोकलेट से पहले अपने नारियल को मोटा मोटा घस्क लेंगे नारियल को घस्क लिए हैं बिस्किट को इस पत्थर की साइटा से एकड़म बारेक कर लेंगे इसे तरके इसे भी एक बाउल लेंगे इसे थोड़ा और क्रेश कर लेंगे इसमें थोड़ा शा नारियल आधा चना चीनिंग गंडेंस्ट मिल्क थोड़ा शाओ इसे अच्छी तरीके से मिला लेंगे हाथों से हाथ साफ रखें इस तरीके से इसे एक प्लेट में रख लेंगे अब इसमें बटर बाइट बिस्केट को डालेंगे इसी भी सेम प्रोसेस करेंगे नारियल चीनि चना आमूल बटर इसे अच्छी तरीकी से मिक्स कर लेंगे ज्यादा नहीं बस थोड़ा से कंडेंस्ट मिल्क डालेंगे थोड़ा से बटर हम इस मिक्षर में भी आट कर लेंगे इसी थोड़ा क्रेमी क्रेमी हो जाएगा इस तरीके से इसके छोटे छोटे हम पेड़े बना लेते हैं और इसकी भी इस तरीके से छोटे स्पेड़े बना लेंगे इन दोनों को एक कर लेंगे इस्टिक लगाएंगे हम आपको यह और बना कर दिखाते हैं स्टिक में कंडेंस्ट मिल्क लगा लें तो यह अच्छी तरकी से चिपक जाएगा अब इसको रखेंगे इसी तरकी से हम अपने सभी इस चॉकलेट पॉप्स को बना लेंगे फिरीखी फ्रेंड्स हमने सारा पॉप्स बना लिया अब चलिए इसको चॉकलेट में डूबोने की तैयारी करते हैं चलिए फ्रेंड्स अब चॉकलेट को मेल्ट कर लेते हैं चॉकलेट को हम डबल बॉइलिंग मेथट से मेल्ट करेंगे एक पॉट में मैंने पानी लिया हुआ है और एक कांच का जार लिया है आप चाहे तो इस डेल का भी बर्तन ले सकते हैं चॉकलेट को छोटे-छोटे पीस में कट कर लेंगे ये डार्क चॉकलेट है हमारा ये हमने लगभग 500 ग्राम चॉकलेट लिया है पानी खॉलने लगा हमारा पानी इससे टच नहीं होना चाहिए फ्लेम लो कर लेंगे चॉकलेट डलते हैं और इससे धीरे-धीरे पिघलने देंगे फ्रेंस हमारा ओरियो वह बटर बिस्किट चॉकलेट सेट हो चुका है चॉकलेट पिघल जाने पर हम इसमें इसे डुगोएंगे हमारी चॉकलेट मेल्ट हो चुकी है अब हम अपना एक एक यह बिस्किट चॉकलेट उठाएंगे और इसमें लगाएंगे इच्छी तरीकी से हमने एक लास में चावल भर लिया है इस तरीके से हम इसको लगाकर इसमें रखते जाएंगे इस तरीके से हम अपने सभी पॉक्स में लगा लेंगे चॉकलेट को इसके उपर हम थोड़ी सी गरी लगा देते हैं आप कुछ भी लगा सकते हैं इस तरीके से हम इने फ्रीजर में रख देते हैं तस मिनट के लिए ताकि यह सेट हो जाएं यह दिखी फ्रेंड्स फाइनली हमारी ओरियो बटर बिस्किट पॉप्स बनकर रेडी हो गई यह खाने में बहुत ही टेस्टी बहुत ही डिलिस्यस है आप इसे एक बर घर में जरूर ट्राइक कीजिए यह बच्चों वबड़ों को जरूर पसंद आएगी प्रेंड्स अमने ब्लॉग भी लिकना सुरू करते हैं ब्लॉग के लिंक मैं आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी हम हर सटेड़े और वेजनाश्टे को आपकी लिए एक नई रैस्पी लेकर आते हैं आप हमारी चैनल को जरूर सर्च कीजिए तो मिलते हैं अब नेक्स्ट वीडियो में कमल नमकीन बनाने की विधी के साथ बने रही है हमारे साथ थैंक यू बाई